Hello friends, welcome to my channel competitive तैयारी विद Sanath. मैं Sanath कुमार मिश्रा आपको स्वागत करता हूं अपने चैनल कॉम्पिटिटिव तैयारी विद Sanath पे। तो आज हम एक इम्पोर्टेंट GK topic करेंगे। आज, आज से मैंने एक नया सीरीज़ स्टार्ट किया है इम्पोर्टेंट GK topic का, जो कि आपको हर Exam में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे यहाँ से। मतलब एक टॉपिक हम लेंगे, उसके ऊपर सारा जो भी आ सकता है Exam में सब कवर कर लेंगे। छोटा-छोटा वीडियो रहेगा ताकि आपको देखने में भी अच्छा रहेगा और पूरा जो भी Exam में क्वेश्चन आएगा सब इसी में से आएगा, मतलब आपको और कहीं और से पढ़ने का ज़रूरत नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, जो कि है आज का वीडियो है crematorium and nicknames, nicknames of famous persons. मतलब जो भी हमारे, अ, फेमस पर्सन्स हैं, अ, जैसे कि पर्सनालिटी हैं, जो भी स्वतंत्रता सेनानी हैं, जो भी लीडर्स हैं, जो कि बहुत ही, अ, बेहतरीन काम किए हैं, जो कि हमारे देश के लिए, देश के आज़ादी के लिए लड़े हैं और काफ़ी, अ, कुछ किए हैं, तो उनके बारे में हम कुछ जानेंगे आज। मतलब आज मैं उनका, अ, जो समाधि है, समाधि स्थल है, उसके ऊपर Questions बहुत आते हैं। जैसे कि उनको कहाँ पे समाधि दी गई थी और उस जगह का नाम क्या है, और, अ, कुछ उनके जो उनको बुलाया जाता है, निक नेम किस, किस नेम से पुकारा जाता है वो भी देखेंगे, और कुछ बेसिक जानकारी देख लेंगे जो कि इम्पोर्टेंट है। तो ये जो मैं आपको, अ, बारह पंद्रह नाम बताऊंगा, ये आप ध्यान रखिए, इसको अच्छे से रट लीजिए, हर Exam में काम आएगा, हर Exam में, ये मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला नाम आपको दिख रहा है महात्मा गांधी जी। इनको कौन नहीं जानता, बापू हमारे देश के हैं, जो कि फादर ऑफ the nation है। तो इन्होंने बहुत ही, बहुत कुछ किया है अपने देश के लिए। तो यहाँ पे देखते हैं, पहले इनका, अ, देखेंगे हम date of birth. Date of birth देख लीजिए, सभी का डेट ऑफ बर्थ मैं लिख दिया हूँ, आप पढ़ सकते हैं। दो अक्टूबर 1869, और जगह कहाँ पे, पोरबंदर। पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी। अब देखिए इनका निकनेम बापू कह के पुकारते हैं इनको, father of the nation, Mahatma भी बुलाते हैं। तो ये आप कमेंट सेक्शन में बताइए, महात्मा जो नाम है इनको महात्मा किन महा, किस महापुरुष ने इनको महात्मा नाम दिया है, और इन्होंने भी, इन्होंने भी उनको, उस महापुरुष को एक नाम से पुकारा है। तो आप सबको पता होगा, आप कमेंट कर दीजिए सेक्शन में, इस वीडियो के बाद आप कमेंट कर दीजिएगा। इसके नीचे देखिए मैं हिंदी में भी दे दिया हूँ, और इनके समाधि का जो नाम है उसको क्या बोलते हैं, राजघाट, जो कि कहाँ पे है, दिल्ली पे है, दिल्ली में है राजघाट, ठीक है। नेक्स्ट हम चलते हैं, नेक्स्ट देखिए यहाँ पे लाल बहादुर शास्त्री जी। तो लाल बहादुर शास्त्री जी जो कि 1904, 1904 सेकेंड अक्टूबर इनका जन्म, जन्म हुआ था मुगल सराय उत्तर प्रदेश में। इनको बोला जाता है मैन ऑफ पीस।
मैन ऑफ पीस इनको बुलाया जाता है। और इनका जो नाम है वो है विजय घाट। इनका क्या नाम है? इनके समाधि का विजय घाट, जो कि दिल्ली में है। नेक्स्ट चौधरी चरण सिंह, बहुत ही शानदार आदमी थे, बहुत ही शानदार लीडर थे। ट्वेंटी थर्ड दिसंबर 1902 हापुड़ इनका जन्म स्थिति, जन्म स्थल। और ये प्राइम मिनिस्टर भारत के प्रधानमंत्री रह चुके हैं 1979 से 1980 तक। इनको हम पुकारते हैं champion of Indian India's peasants, मतलब भारत के जो किसान हैं, किसानों के चैम्पियन इनको कहा जाता है। तो किसानों के लिए उन्होंने बहुत काम किया है, तो इसीलिए इसी वजह से इनके जो समाधि है इसको क्या नाम दिया गया है? किसान घाट, जो कि कहाँ है? नई दिल्ली में है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है राजीव गांधी, इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। 20 अगस्त 1944, 1944, कहाँ पे? मुंबई में हुआ था इनका जन्म। राजीव रत्न गांधी इनका पूरा नाम है। ये छठे प्रधानमंत्री थे इंडिया के 1984 से लेके 1989 तक, सिक्स्थ प्राइम मिनिस्टर। और इनके आ, समाधि को क्या बोलते हैं हम? वीर भूमि, ठीक है, लैंड ऑफ ब्रेव, वीर भूमि, जो कि कहाँ पे है? दिल्ली में है। नेक्स्ट आते हैं हमारे जवाहरलाल नेहरू, पंडित चाचा नेहरू, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये सब देख लीजिए। मैं जो जो नाम करवा रहा हूँ ये भूल के भी मत भूलिएगा आप, इसको PDF रख लीजिए, PDF इसका मैं दे दूंगा, डाउनलोड कीजिए, अच्छे से पढ़िए, हर Exam में आएगा, बिल्कुल हर Exam में आपको देखने को मिलेगा ये। कोई भी Exam है जिसमें GK आता हो ये आपको बिल्कुल देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट है जवाहरलाल नेहरू, देखिए फोर्टीन नवंबर 1889, इस दिन हम मनाते हैं चिल्ड्रंस डे। प्रयागराज में इनका जन्म हुआ था और ये पहले प्रधानमंत्री थे इंडिया के, first prime minister of India. Nicknames देखिए, चाचा नेहरू, पंडित नेहरू, अंकल नेहरू, ठीक है। और इनका जो समाधि है उसको क्या बोलते हैं? शांति वन। कहाँ पे है? नई Delhi, Shanti Van, garden of peace. Hindi में जो है पढ़ लीजिए आप। नेक्स्ट है इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी कौन थी? नेहरू जी की डॉटर थी। तो इनका जन्म कब हुआ था? नाइनटीन नवंबर 1917, कहाँ पे? वही प्रयागराज में। इनका पूरा नाम इंदिरा प्रियदर्शिनी गांधी। यहाँ पे देखिए लिखा है she was the first and to date only female prime minister of India, मतलब आज तक, अभी तक एकमात्र महिला प्रधानमंत्री भारत की जो कि रही हैं वो है इंदिरा गांधी जी, ठीक है। इनको क्या बोलते हैं हम? मदर इंडिया इनको पुकारते हैं। और इनका जो आ, समाधि है उसको क्या बोलते हैं? शक्ति स्थल, नई Delhi, place of power, Shakti Sthal, ये ध्यान रखिए सब। नेक्स्ट मोरारजी देसाई, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट, 29 फरवरी 1896, वलसाद, इनका जन्म हुआ था वलसाद, जो कि गुजरात का एक डिस्ट्रिक्ट है।
मोरारजी रणछोड़ जी देसाई, इनका पूरा नाम। प्रधानमंत्री रह चुके हैं भारत के 1977 से 79 तक और डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं 1967 से 69 तक। इनके समाधि को क्या बोला जाता है? अभय घाट। अभय घाट जो कि कहाँ पे है? नई अहमदाबाद। ठीक है, नेक्स्ट देखिए यहाँ पे पंडित शंकर दयाल, डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा, डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा, ये ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है। नाइनटीन अगस्त 1918 भोपाल में इनका जन्म हुआ था, मध्य प्रदेश में। और नवे प्रधान प्रेसिडेंट, नवे राष्ट्रपति थे इंडिया के, नाइन्थ प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, जो कि उन्नीस सौ बयानवे से लेकर उन्नीस सौ सत्तानवे, नाइनटीन नाइन्टी टू से नाइनटीन नाइन्टी सेवन तक थे। और ये एट्थ वाइस प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं इंडिया के। इनके जन्म स्थान को क्या बोलते हैं हम? कर्मभूमि, लैंड ऑफ ड्यूटी। आगे चलिए, नेक्स्ट डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, बहुत ही important, most important doctor Rajendra Prasad, आपको पता ही होगा, भारत के पहले प्रधानमंत्री डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। इनका जन्म कब हुआ था? थर्ड दिसंबर 1884। कहाँ पे हुआ था? जीरादेई। जीरादेई एक डिस्ट्रिक्ट है बिहार का, वहाँ पे हुआ था। राजेंद्र बाबू, ठीक है। महा महाप्रयाण घाट, इनके स्थल को क्या बोलते हैं हम? महाप्रयाण घाट बोलते हैं। क्या? महाप्रयाण घाट। और ये कब तक, कब रहे थे? 1950 से लेके उन्नीस सौ बासठ तक, 1950 टू 62 इनका ऑफिस था, ठीक है, तब तक ये ऑफिस में रहते। नेक्स्ट, नेक्स्ट चलते हैं गुलजारी लाल नंदा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है। देखिए 4 जुलाई 1898, जन्म कहाँ पे हुआ था? Sialkot, Pakistan. Acting prime minister of India थे 1966 से लेकर 66 तक, मतलब 1966 में ये acting prime minister of India थे और 1964 में भी एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर थे, ठीक है। दो बार ये एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं इंडिया के, कब? 1966 और 1964 में। और इनके स्थल को क्या बोलते हैं हम, समाधि को क्या बोलते हैं? नारायण घाट, जो कि कहाँ पे है? अहमदाबाद में। शानदार पर्सनैलिटी सब बता रहा हूँ मैं, आप देख के चलिए, इससे ज़्यादा आपको करने की कुछ ज़रूरत नहीं है, बस PDF देखते चलो, PDF पढ़ते चलो, वीडियो देखते चलो, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट ये है के आर नारायण साहब। देखिए के आर नारायण साहब, ये फोर्थ फरवरी 1921 को इनका उजावूर केरला डिस्ट्रिक्ट में जन्म हुआ था। इनका पूरा नाम क्या है? कोचेरिल रमन नारायणन, के आर नारायणन, ठीक है, कोचेली रमन नारायणन। ये दसवें प्रधानमंत्री, दसवें प्रेसिडेंट थे, माफ़ कीजिएगा, टेंथ प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया और नवे उपराष्ट्रपति थे। दसवें राष्ट्रपति और नवे उपराष्ट्रपति थे भारत के। और ये एकमात्र राष्ट्रपति थे इंडिया के, भारत के, जो कि मलयालम, मलयाली भाषा के थे, मतलब only Malayali president of India. इनके जन्मस्थल का नाम क्या, माफ़ कीजिएगा, इनके समाधि स्थल का नाम क्या है? उदय भूमि, जो कि कहाँ पे है? दिल्ली, उदय भूमि।
अगला देखते हैं P V Narasimha Rao. P V Narasimha Rao इनका कब था? 28 जून 1921, लेकनापल्ली तेलंगाना में, अभी जो तेलंगाना में है प्रेजेंट सिनेरियो में, वहाँ पे इनका जन्म हुआ था। तो पी वी नरसिम्हा राव, ठीक है, ये ninth prime minister of India थे 1991 से लेके 1996 तक। और इनके समाधि को हम क्या बोलते हैं? पी वी घाट, जो कि बुद्ध पूर्णिमा पार्क के अंदर है। और कहाँ पे ये है? हैदराबाद में है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए doctor B R Ambedkar, most most important, the chairman of drafting committee of Indian constituent assembly, भारतीय संविधान के जनदाता इनको कहा जाता है, ठीक है। तो इनको हम क्या बुलाते हैं, इनका पूरा नाम क्या है? भीमराव रामजी अंबेडकर, ठीक है, भीमराव रामजी अंबेडकर। और इनके नाम पे एक जगह का नाम भी रख दिया गया है डॉक्टर अंबेडकर नगर, जहाँ की इनका जन्म हुआ था उस जगह को डॉक्टर अंबेडकर नगर बोला जाता है। फोर्टीन्थ अप्रैल, चौदह अप्रैल अट्ठारह सौ इक्यानवे, एटीन नाइन्टी वन को इनका जन्म हुआ था डॉक्टर अंबेडकर नगर में। ये कौन क्या क्या रह चुके हैं? इंडियन जूरिस्ट रह चुके हैं, इकोनॉमिस्ट रह चुके हैं, पॉलिटिशियन रह चुके हैं, और, और क्या रह चुके हैं? सोशल रिफॉर्मर। और इनको प्यार से हम क्या बोलते हैं? बाबा साहेब, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर जी। और इनके जन्म, इनके समाधि को हम क्या बुलाते हैं? चैतन्य भूमि। इसका नाम क्या है? चैतन्य भूमि। कहाँ पे है? मुंबई में। चैतन्य भूमि दरबार मुंबई में है ये, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिए नाम। नेक्स्ट, उसके बाद आते हैं ज्ञानी जैल सिंह। ज्ञानी जैल सिंह ये पंजाब के सीएम भी रह चुके थे अपने टाइम पे, और 5 मई 1916 में इनका जन्म सांधवान ज़िले में पंजाब में हुआ था। और इनको हम जर्नैल सिंह भी बोलते हैं, जर्नैल सिंह भी इनको बोला। जर्नैल मतलब इंग्लिश का जो जर्नल होता है ना, जर्नल, ठीक है, उसी के नाम से इनको जर्नैल सिंह भी बुलाया गया था। और ये सातवें राष्ट्रपति रह चुके हैं इंडिया के, भारत के, कब से? 1982 से लेकर 1987 तक, 1982 से 1987 तक सेवेंथ प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया रह चुके हैं। और इनके समाधि को हम क्या बोलते हैं? एकता स्थल, जो कि कहाँ पे है? दिल्ली में है। एकता स्थल, प्लेस ऑफ यूनिटी, दिल्ली में है। नेक्स्ट देखिए जगजीवन राम, इनको हम प्यार से क्या बुलाते हैं? जगजीवन बाबू। मतलब इतने शानदार शानदार पर्सनैलिटी हैं, आप सोचेंगे तो आजकल आपको मतलब रोंकड़े खड़े हो जाएंगे आपके, मतलब ऐसे पर्सनैलिटी हैं ये लोग सब। मतलब आज अपन का मतलब हमारा एक छोटा सा मतलब अगर घाव हो जाए शरीर में तो हम क्या-क्या मतलब रो पड़ते हैं, कुछ कुछ कर देते हैं, मतलब इतना हम परेशान हो जाते हैं लोग। लेकिन ये लोग अपने जीवन को मतलब दांव पे लगा के मतलब कितना कुछ किए हैं हमारे लिए, तो सोचिए आप। तो उस टाइम पे मतलब बहुत ही इन्होंने अच्छा काम किया है देश के लिए, इसीलिए उनके याद से हम ये सब पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो और एग्ज़ाम के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो देख लीजिए यहाँ पे।
जगजीवन बाबू इनको बुलाते हैं, बाबूजी इनको बुलाते हैं, पॉपुलरली नोन एज बाबूजी, ठीक है। और 5 अप्रैल 1908 में इनका जन्म हुआ था, कहाँ पे? चांदवा डिस्ट्रिक्ट झारखंड में, ठीक है। और ये डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं इंडिया के। और इनका समाधि का नाम क्या है? समता स्थल, ठीक है, प्लेस ऑफ इक्वालिटी, दिल्ली में। कहाँ पे है समता स्थल? कहाँ पे है? नई दिल्ली में है, ठीक है। ये, ये उनका फोटो है, शानदार है, देखिए। अब नेक्स्ट चलिए चंद्रशेखर, चंद्रशेखर बाबू। अब देखिए चंद्रशेखर जो हैं, ये चंद्रशेखर आज़ाद नहीं है, वो अलग थे चंद्रशेखर आज़ाद, ये अलग चंद्रशेखर हैं। ये हमारे प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, आठवें, eighth prime minister of India रह चुके हैं। इनका जन्म हुआ था फर्स्ट जुलाई 1927 इब्राहिमपति, उत्तर प्रदेश में, ठीक है। 10 नवंबर 1990 से लेकर 21 जून 1991, टेंथ नवंबर 1990 से 21 जून 1991 तक ये प्रेसिडेंट मतलब प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं इंडिया के। और इनके जो स्थल का नाम है उसको क्या बोलते हैं? जननायक स्थल, दिल्ली में है। नेक्स्ट देखिए आई के गुजराल साहब, आई के गुजराल साहब जो कि जिनका जन्म हुआ था फोर्थ दिसंबर 1919, झेलम पाकिस्तान में हुआ था इनका जन्म। ट्वेल्थ प्राइम, प्राइम मिनिस्टर थे इंडिया के, अप्रैल 1997 से लेकर मार्च 1998 तक। और स्मृति स्थल कहा जाता है इनके प्लेस को, स्मृति स्थल, प्लेस ऑफ रिमेम्बरेंस। नेक्स्ट देखिए अटल बाबू, तो अटल बिहारी वाजपेयी जी जिनका जन्म ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर 1924 ग्वालियर में, जो कि है मध्य प्रदेश में, वहाँ पे हुआ था। और इस, इसी तारीख को 25 दिसंबर को हम गुड गवर्नेंस डे भी मनाते हैं। और ये 3 बार प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, ठीक है, 3 बार भारत के प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, जो कि है पहला ये रहे थे 13 दिन तक, देखिए यहाँ पे लिखा है 13 दिन तक रहे थे 1996 में, फिर, फिर से 13 महीने के लिए, पहले 13 दिन के लिए 13 डेज, उसके बाद 13 मंथ्स के लिए रहे, 13 महीने के लिए रहे 1998 से 1999 में, और उसके बाद फुल टर्म रहे 1999 से लेकर 2004 तक, ठीक है। 3 बार रह चुके हैं, या ध्यान रखिए इनके बारे में कुछ जानकारी जो मैं बता रहा हूँ आपको। और इनके स्थल को क्या बोलते हैं? राष्ट्रीय स्मृति स्थल, जो कि नई दिल्ली में है, राष्ट्रीय स्मृति स्थल, ठीक है। तो ये कुछ थे आज के इम्पोर्टेंट, इम्पोर्टेंट पर्सनैलिटी जो कि जिनको कि नाम आप याद रखिए। और वीडियो अच्छे से देखिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और खूब सपोर्ट कीजिए। बिल्कुल आपको वीडियो मिलता रहेगा, ऐसे छोटा-छोटा टॉपिक मैं लाता रहूँगा, आपका टॉपिक कवर होता जाएगा, ठीक है। अपन इतना ऐसा Questions करेंगे सीधा आपको Exam में देखने को मिलेगा। ये PDF पढ़ के जाएंगे, आपको डायरेक्ट Exam में जाएंगे, क्वेश्चन नज़र आएगा सामने, तो आपको याद आएगा सर ने करवाया था, ठीक है।
तो अच्छे से रहिए, ध्यान रखिए अपना, और लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। चैनल आगे बढ़ाइए। आप सपोर्ट सपोर्ट नहीं कर रहे हैं आप लोग, मतलब शेयर नहीं कर रहे हैं, मैं देख नहीं रहा हूँ कहीं फेसबुक में, आप लोग शेयर कीजिए, इंस्टाग्राम फेसबुक व्हाट्सअप में शेयर कीजिए, ठीक है। और अपना ध्यान रखिए कोरोना के टाइम पे, अभी बाहर मत निकलिए, मैं हर हर वीडियो में यही चीज़ बोल रहा हूँ। आप अपना ध्यान पहले रखिए, फिर अपने परिजनों का, अपने माँ बापों माँ बाप एवं अपने परिवार वालों का ध्यान रखिए और अच्छे से रहिए, खुश रहिए। God bless you, thank you.